अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ हैदराबाद की बहुत ही फ़ेमस दही वड़ों की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और आप देख सकते हैं ये बहुत सॉफ्ट भी बने हैं। मैं आपको इसे बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी, तो आप स्टेप बाय स्टेप रेसिपी को फॉलो करिए। तो इसे बनाने के लिए मैंने ये 250 ग्राम urad dal या माश की दाल ली है और इसे मैंने पाँच से छः घंटे के लिए पानी में भीगने रखा था। दाल को अच्छे से धोकर एक grinding जार में डाल देंगे। साथ ही इसमें तीन हरी मिर्चें और आधा चम्मच नमक डालेंगे। दही वड़े को फ्लफ़ी बनाने के लिए मैं इसमें एक चौथाई चम्मच baking soda डाल रही हूँ। अब इसमें बस दो से तीन छोटे चम्मच पानी डालेंगे और माश की दाल को अच्छी तरीके से बारीक ग्राइंड कर लेंगे। आप दाल को ग्राइंड करते समय इसमें बहुत ज़्यादा पानी ऐड मत करिए, बस दो से तीन चम्मच पानी ही इसमें काफ़ी है। ये बैटर बहुत ज़्यादा थिक या पतला भी नहीं होना चाहिए, बस मीडियम कंसिस्टेंसी हम इसकी रखेंगे। अब हम इसको अच्छी तरीके से फेंटेंगे। सिर्फ एक डायरेक्शन में ही आप हाथ को चलाते हुए इसे करीब सात से आठ मिनट के लिए फेंट लीजिए। अच्छी तरीके से फेंटने से वड़े बहुत ही सॉफ्ट और टेस्ट में भी अच्छे बनेंगे। तो देखिए अब मैंने इसे अच्छी तरीके से फेंट लिया है। अब हम इस पर ढक्कन ढक देंगे और इसे साइड में 10 से 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए रखेंगे। जब तक हम इसके लिए दही तैयार कर लेंगे तो उसके लिए एक बड़ा मिक्सिंग बोल लेंगे और उसमें करीब 400 ग्राम दही डाल लेंगे। दही को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं एक गिलास पानी डाल रही हूँ। पानी डालने के बाद इसे वापस से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी मैंने मीडियम पर रखी है। अब इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब इसमें भी टेस्ट के अकॉर्डिंग या आधा चम्मच नमक डालेंगे। तो देखिए मैंने इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी रखी है, ये बहुत पतला भी नहीं है और बहुत थिक भी नहीं है। अब जो माश की दाल को हमने ग्राइंड करके रखा था वो भी अब सेट हो गया है। इसको वापस से करीब दो मिनट के लिए फेंट लेंगे। हमारा बैटर रेडी है या नहीं ये चेक करने के लिए मैंने एक छोटी कटोरी में थोड़ा सा पानी लिया है। इसमें हम थोड़ा सा बैटर डालेंगे। इस तरीके से अगर फ्लोट हो रहा है तो हमारा बैटर रेडी है। तो अब हम इसमें आधा चम्मच ज़ीरा, एक इंच कटा हुआ अदरक और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अदरक डालने से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए अब हमारा ये बैटर फ्राई करने के लिए बिल्कुल रेडी है। ये तेल मैंने ऑलरेडी गर्म होने के लिए रखा था। जब तेल मीडियम गर्म हो जाएगा तब हम बैटर का थोड़ा थोड़ा पोर्शन हाथ से लेंगे और इस तरीके से ड्रॉप कर देंगे। आपको जो साइज़ का वड़ा पसंद है उस साइज़ का आप पोर्शन बना सकते हैं। इसे फ्राई करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। बस आप फ्राई करते टाइम इसकी फ्लेम को मीडियम पर रखिए।
जैसे ये फ्राई होने लग रहे हैं, आप देख सकते हैं ये साइज़ में फूल रहे हैं। जब ये एक साइड से हल्के से सिक जाएँगे, तब हम इन्हें फ्लिप कर लेंगे और इनका सारे साइड से अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। मैंने बेसन के दही वड़े की भी रेसिपी अपलोड की है, अगर आप वो देखना चाहो तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो देखिए, अब ये वड़े हमारे फ्राई होकर बिल्कुल रेडी हैं। हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे और इनका ठंडा होने तक वेट करेंगे। जब ये पूरी तरीके से ठंडे हो जाएँगे, तब हम इन्हें पानी में डालेंगे। इससे वड़े बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। तो उसके लिए एक बड़ा मिक्सिंग बोल लेंगे और उसमें पानी डालेंगे। अब जो भी हमने वड़ों को फ्राई करके रखा था, वो भी इसमें ऐड कर देंगे। पानी इतना डालना चाहिए जिससे हमारे सारे वड़े डूब जाए पानी में अच्छे से। तो देखिए, अब मैंने इसमें सफिशिएंट पानी ऐड कर दिया है। अब हम इसमें करीब आधा चम्मच नमक डालेंगे और नमक को पानी में अच्छे से घोल देंगे। तो अब हम वड़ों को पानी में ऐसे ही सात से आठ मिनट के लिए रहने देंगे। तो अब हम इस पर ढक्कन ढक देंगे ताकि वड़े ये पानी एब्जॉर्ब कर लें। इससे ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे और टेस्ट में भी अच्छे लगेंगे। तो देखिए, सात से आठ मिनट बाद इन वड़ों ने पानी को अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम इन्हें हाथ में लेंगे और हल्के हाथों से प्रेस करते हुए इसमें से एक्सेस पानी ड्रेन कर देंगे। बहुत प्रेशर लगाकर इसे प्रेस मत करिए। तो इसमें से एक्सेस पानी निकालने के बाद हम इसे वो दही में ऐड कर देंगे। अब लास्ट में हम दही के लिए तड़का तैयार करेंगे तो उसके लिए एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गरम कर लीजिए। इसमें आधा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच राई, दो सूखी लाल मिर्चियाँ और थोड़ा सा करी पत्ता डालेंगे। इसे करीब एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो देखिए अब हमारा तड़का रेडी है, इसे हम दही वड़ों में डाल देंगे। दही और तड़के को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अब हमारे हैदराबादी स्टाइल दही वड़े बिल्कुल रेडी हैं। और ये रेसिपी बनाने में भी बहुत ज़्यादा आसान है। अगर आप इसे पहली बार भी बना रहे हैं तो बहुत ही अच्छी तरीके से बना लेंगे। इफ्तार के लिए भी ये बेस्ट रेसिपी रहेगी तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.